हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टो नदर रियक्शन वीडियो तो दोस्तों आज बात करने वाले हैं कि क्यों मैडम जनाब का पीछा नहीं छोड़ती एस पर मैडम हमेशा मैडम यही बूलती आज तो मुझे फुरसत नहीं मिली आज तो मुझे टाइम नहीं मिला लेकिन जब बात आए जनाब को स्पाय करने की तो मैडम वहाँ पे कभी भी पीछे नहीं हड़ती एंड वाइस वर्सा जब मैडम को कभी छोटा मोटा कोई काम या कोई रोल के लिए जाना पड़ता है तो वहाँ पे जनाब उनका पीछा नहीं छोड़ते तो दोनों के दोनों एक दूसरे पे यानी की ट्रस नहीं करते। इसलिए एक दूसरे को स्पाय करने के लिए एक दूसरे के सेट पे अकसर पाए जाते हैं इसके अलावा भी मुझे एक और important बात करनी है तो podcast को आप एंट तक जरूर सुनना और वीडियो पसंद आए तो like, share and subscribe जरूर करना तो दोस्तों जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि जो हमारी madam है वो टीवी इंडस्री में काफी अच्छा नाम और काम कर चुकी है आदर्श बहू का character play करते करते लगता है अभी तक madam उस real look की दुनिया से उस daily soap की दुनिया से बाहर नहीं निकल के आपाई क्योंकि उस daily soap की character की वावाई जो madam को लोगों के घरों से अपने लिए सुनने को मिलती थी उस तीज के आदत madam को इस कदर हो चुकी है कि madam अभी तक show over हो गया madam की age भी over हो गया लेकिन madam के अंदर से अभी तक वो character over रही वाँ वो character अभी तक चालू है इसलिए show बंद हो गया लेकिन madam के vlog में अभी तक भी आपको madam का वही आदर्श बहु वाला जो character है वो नजर आता है हाला कि इस character के पीछे की reality देखने वालों ने वो भी observe कर ले है और जानने वालों को वो भी पता है कि वो character सिर्फ सिर्फ picture पे था यानि कि सिर्फ और सिर्फ हमारी टीवी स्क्रीन पे और अब vlogs में हमारे mobile स्क्रीन पे लेकिन उसका वास्तविक जीवन से कोई भी संबंध नहीं है वो सब कुछ कालपनिक है तो किरप्या करके उसको एक fiction story की तरह ही देखें ज्यादा दिल ना लगाए तो दोस्तों मैं आपको बताती हूँ कि मैं ये सब क्यों बोल रही हूँ the reason behind कि पिछले काफी वक्त से मैडम को इतनी sympathy मिली इतनी attention मिली इतना pity feel किया लोगोंने मैडम के लिए क्योंकि हमेशा से मैडम ने अपने show में यही तो किया है एक तरस खाईवी बेचारी आदर्श बहू जो की सब की negativity का शिकार होती है जिसको परिवार के सारे लोड प्रतारित करते हैं वो ही तो character मैडम प्ले कर रही थी कभी सास के ताने कभी चिठानी के ताने कभी देवरानी के ताने वही सब character मैडम ने अब अपने घर के सदस्यों के हिस्से में दे दिये हैं तो मैडम अपनी pregnancy journey से लेकर अभी तक वसी character में थी एक sympathy वाले character में जहां पे मैडम चुप चाप सिर्फ सुनके और हाँ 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 इंजॉय करती होगी definitely जब मैडम को दिखता होगा कि हरे कोई कहा रहा है कि मैडम के पैर इतने सूजे हैं सास take care नहीं करती कोई कहाता था अरे मैडम का c section हुआ है परिवार का कोई सदस्य साथ में नहीं है अरे मैडम घर आ चुकी है मैडम के बाल ऐसे हैं मैडम के कपड़े ऐसे हैं मैडम को नहाने का time नहीं है बेवी की take care करने वाला कोई नहीं है मैडम के ओपर पूरे सस्राल की जिनमेदारी आ रह कि इस पूरे घर में बेचारा कौन है और इस पूरे घर में महारानी कौन है अक्सर यही मिसकंसेप्शन लोगों के माइन में रहा कि बेचारी मैडम तो अपने सस्राल वालों के लिए करती करती ठकती नहीं है जब देखो उनके गुणगान गाती रहती है और बेचारे सस्राल वाले मैडम को पूछने तक नहीं आते उनके लिए ये नहीं करते उनके लिए वो नहीं करते so guys let me clear you कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैडम मैडम ही है अपने घर की मैडम के इंस्ट्रक्शन के बिना कोई आ नहीं सकता मैडम का जो bossy attitude है अपने खाने को लेके particular होना अपनी चीज़े को लेके particular होना तो कोई उनके लिए कैसे बना सकता है तो देखा जाएं तो गलती घरवालों की नहीं है गलती किसी की भी नहीं है मैडम के अंदर इतना जादा superiority complex है कि मैडम को अपने हागे सब चाए कम पानी लगते हैं इसलिए मैडम ने चाए की recipe तक share कर दी क्योंकि मैडम को लगता है कि वो चाए से लेकर खाना बिल्कुल perfect बनाती है और उसके अलावा मैडम को किसी की भी guidance की कोई जरुरत नहीं है लेकिन क्योंकि मैडम को अपना आदर्श बहु वाला भी नकाब पहने रखना है उस नकाब को उतारना नहीं है तो कभी कभी इस angle को बनाने के पीछे भी कुछ न कुछ मोटिफ होता है तो इस एंगल को मैडम कभी भी न टेड़ा मेड़ा नहीं होने देगी इसको बिल्कूल पर्फेक्ट ही रखेगी लेकिन चीजे तब थोड़ी सी क्लियर होनी शुरू हुई जब फाइनली लोगों को ये देखने को मिला कि एक्चुल में उनके बेबी की केर कर कौन रहा है बे आगा है मी नहीं लगा आज मुझेफरसत ही नहीं मिल्या आज तो यह सोया ही लेकिन जब भी हम व्लॉग में देखते हैं इनका बेबी हमें अधिकतर सोयावाही मिलता है या अपनी डाड़ी की गोद में मिलता है तो मैडम कौन से ऐसे काम में इतना बिजी होती है कि पूरे दिन मैडम के पास टाइम भी नहीं होता आज इनकी मम्मी की हालत देखे देखो ये नजर तो आ गया कि उनकी मम्मी को बिचारी को फुरसत से चाए पीने तक का टाइम भी नहीं है बेबी को हाथ में लेके पहले तो ये एक बहुत ही गलत मैसेज है और एक बहुत ही केरलेस नेचर है कि बच्चा आपकी गोद में है और बच्चा भीलने डूलने वाला हो गया और आप चाए पी रहे हो चलो तुमारी मम्मी नेगलेट कर लेकिन तुम तो परफेक्ट बहु परफेक्ट मादर और सुपरवुमेन हो तुमारे माइंड से ये चीज़ कैसे निकल गई कि अगर जरा सा बच्चा हिल गया तो चाए का कप संभले नहीं संभलेगा और वो बच्चे के ओपर गिर सकता है इनसे ये भी नहीं हुआ कि ज इतनी महनत नहीं हुई कि मम्मी से बच्चा थोड़ी देर के लिए ले ले और इनकी मम्मी की हालत अगर आप कंपैर करोगे ना शुरू से जब वो आई थी जिस तरीके से वो पुने में रहती थी उनकी मम्मी बहुत ही पिकुलर है अपनी चीजों को लेके और बहुत ही कोटे से चोटा समान उन्होंने कितनी अच्छी तरीके से और्गनाइज करके रखा था और आज अकर आप इनकी मम्मी की कंडिशन देखोगे थोड़े दिन पहले तो उनकी मम्मी के सर पे इतने ग्रे हैर हुए थे जब लोगों ने कमेंट करना शुरू किया तो नेक्स व्ल बच्चों को अपने नाती पोतों को संभालती नहीं है बिल्कुल संभालती है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आपने सारा का सारा भार जो है वो नानी के सर पे ही डाल दिया क्योंकि एक बच्चे के साथ जो मा का रूटीन हो जाता है और जो मा की एक्शल में हालत होती है व लेकिर अगर आप मैडम के चहरे का ग्लो देखोगे ना तो मैडम के चहरे का ग्लो बिलकुल बरकरार है और वहीं पे इनकी जो मदर है ना उन्होंने काफी जादा वेट लूज कर लिया है बोलने का मतलब यह है कि ठीक है तुमारी मम्मी अगर बेबी को समाल भी रही हैं तो कुछ चलो सब की मम्मिया सब नाणिया समभालती हैं तो कम से गम तुम अपना रोना लेकर तो दुनिया के आगे मत्या को मत दिखाऊ कि तुम कितनी ओक्यूपाइड हो क्कि बिजी हो क्योंकि कि अप वीति यह तो पता चलता है तो कि आपके पास इतनी कि आप सेट पे पहुँच जाती हैं आपके पास इतनी फुर्सत है कि आप भगवान केलेक्शन पहुच जाती होंगी स्किन केर सब कुछ करती होंगी लेकिन वह अप दिखाती नहीं है क्योंकि अगर आपने वह चीज दिखा दी तो आपके उपर से आदरश बहु और सूपरम हिंको अपने आप से इतना opposition है एंको अपने तीवी सेरिए के करेक्ट्र वाली बहू से इतना दाा Instration है कि इनका झाऊठिज खतक मीलोग और पहसे देखा जाए तो इस family में सबी के सभी obsessed है किसी और से नहीं अपने आप से self-obsessed है, तो क्या ही कहें तो ये था मेरा आज का एक reaction, I hope आप लोगों को पसंद आया होगा, like, share and subscribe जरूर कर दें, यान मिलते हैं next video में, तब तक अपना ध्यान रखिए, thanks for watching, earth mom देहरादुन